गाइस पेचले दो महीनों में भारती टीम में दो तीन कप्तान बदल चुके हैं मगर आब एक और नया कप्तान बदल चुका है हार्देक पांडिया भारती टीम के नय कप्तान बन चुके हैं बीसी से इने हार्देक पांडिया को बड़ी जिम्बेदारी सौब दी है रोईस सर्मा विलाड कोली की अलावल को हटा दिया है गैस आपको पाता है आईपेल 2022 के त्यारियां सुनू हो चुकी है और कुछ दिनों में ओक्सर होने वाला है जो कि इस बार बड़ा ओक्सर होगा मेगा ओक्सर होगा चार-चार खिलाडिया के वर रिटन किये हैं सभी टीमोंने बाकी के सभी खिलाड़े बेच से जाएंगे मगर दोस्तो सवाल तो ये है भारती टीम के नई कप्तान हर्दिक पांडिया क्यों बने हैं चलिए पहले आपको बता देती हैं आईपेल के कप्तानों के बारे में थोड़ा सा दोस्तो आपको पता है दो नई टीम है आईपेल 2022 में आपको नजर आएंगी पहले आज टीमे थी और अब 10 टीमे हो जाएंगी केल राहू लखनल टीम के कप्तान बन चुकी हैं मगर दोस्तों एहमदाबाज टीम के कप्तान पहले स्रेस अयर को माना जा रहा था मगर दोस्तों खबरें साब उचुकी हैं और हार्दिक पांडिया को नया कप्तान बना दिया गया है एमदावाद टीम ने बड़े जिम्मेदारी सोंपी हर्दिक पांडिया को मैं आर दोस्तों को सोसल मीडिया के चेनलों के द्वारा बताया जा रहा है कि हर्दिक पांडिया भारती टीम के ने कप्तन बने हैं दोस्तों ऐसा बुलकुल भी नहीं है हार्दिक पंडिया एमदवाद टीम के ने कप्तन बने हैं ना कि भारती टीम के